नागरिकता संशोधन कानून को लेकर पूरे देश में आक्रोश व्याप्त है। दिल्ली के शाहीन बाग में चल रहे धरना प्रदर्शन को अड़सठ दिन हो गए हैं, लेकिन प्रदर्शनकारियों का जज्बा कम नहीं हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ने प्रदर्शनकारियों से बातचीत करने के लिए वार्ताकार भी नियुक्त किए, लेकिन कोई बात नहीं बनी। प्रदर्शनकारियों का कहना है कि जब तक नागरिकता संशोधन कानून को वापस नहीं ले लिया जाता, वे पीछे नहीं हटेंगे। सीएए और एनआरसी को लेकर जयपुर में भी धरना प्रदर्शन चल रहा है। प्रदेश की राजधानी जयपुर के शहीद स्मारक पर चल रहे धरना प्रदर्शन के बाद अब रामगढ़ मोड़ स्थित करबला मैदान में भी महिलाओं ने धरना प्रदर्शन करना शुरू कर दिया है। करबला मैदान में सीएए और एनआरसी के विरोध में शुरू हुए प्रदर्शन में भी महिलाओं की खूब भीड़ उमड़ रही है। शहीद स्मारक पर चल रहे धरने के आयोजकों ने ही करबला मैदान पर सीएए और एनआरसी के खिलाफ धरना प्रदर्शन शुरू कराया है। यहां पर धरना देने के लिए महिलाएं तीन बजे के बाद जुटना शुरू होती हैं। हालांकि करबला मैदान पर शुरू हुए प्रदर्शन से प्रशासन ने भी राहत की सांस ली है, क्योंकि करबला मैदान पर चल रहे प्रदर्शन से ट्रैफिक व्यवस्था नहीं बिगड़ेगी। इसके अलावा अल्बर्ट हॉल पर भी सीएए और एनआरसी के खिलाफ रोजाना शाम साढ़े छह बजे से लेकर रात आठ बजे तक विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। अल्बर्ट हॉल पर चल रहे प्रदर्शन को इक्यावन दिन बीत गए हैं। प्रदर्शनकारियों का कहना है कि जब तक सीएए, एनआरसी और एनपीआर को केंद्र सरकार वापस नहीं ले लेती है, ये धरने जारी रहेंगे। गौरतलब है कि जयपुर और टोंक में भी सीएए के खिलाफ अनिश्चितकालीन धरने प्रदर्शन चल रहे हैं।